Hello guys, good evening, this side Ashish. आज हम बात करेंगे bank nifty के बारे में कि कल bank nifty कहाँ जा सकता है, ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा या साइडवेज रहेगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके टॉप की। अगर हम यहाँ पे देखें तो डबल टॉप इसने bank nifty ने अभी बनाया है और इसका जो ती, तीन से चार दिन का अगर आप गिरावट देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा गिरावट है। तकरीबन आप छियालीस हज़ार तीन सौ से लेके ये अब गिरा है चवालीस हज़ार छः सौ, जो इसका एक अच्छा खासा सपोर्ट है। चवालीस हज़ार चार सौ का इसका चार सौ अस्सी का एक अच्छा खासा इसका सपोर्ट है। और मुझे लगता है कि यहाँ से bank nifty थोड़ा बहुत ऊपर जा सकता है और एक रेंज में रह सकता है, एक रेंज में ट्रैवल कर सकता है। जो इसकी रेंज रहेगी वो ये रहेगी, क्योंकि मार्केट एक ऑलरेडी इतना ज़्यादा गिर चुका है कि यहाँ से थोड़ा चांसेस हैं कि इसी रेंज के अंदर अंदर दो से चार दिन मार्केट कहीं ना कहीं रहेगा। एकदम से इस रेंज को तोड़ेगा भी नहीं। जो अपर इसकी रेंज है तकरीबन पैंतालीस हज़ार की है, जो इसको एक अच्छा मतलब रेजिडेंस बोल सकते हैं आप, रहेगा इसमें। और लोअर में तो ऑलरेडी ये काफ़ी गिर चुका है, तो यहाँ पे चवालीस हज़ार चार सौ अस्सी जैसे मैंने बताया एक अच्छा सपोर्ट है। अगर आप यहाँ देखेंगे पिछले कुछ दिनों में जून के आसपास देखेंगे, क्योंकि मैंने डेली चार्ट यहाँ पे लगाया है, जून में इसमें यहाँ पे इसका एक इसको मतलब रेजिडेंस मिला था और ये मार्केट यहाँ से नीचे गई थी। और उसके बाद एकदम से मार्केट ने इसको ब्रेक किया और वापस जब मार्केट गिरी तो यहीं पे इसको एक अच्छा सपोर्ट मिला, फिर यहाँ से मार्केट ऊपर गई। तो यहाँ पे एक अच्छा खासा सपोर्ट अगर आप देखेंगे, यहाँ पे यहाँ पे एक अच्छा खासा सपोर्ट है। तो चवालीस हजार चार सौ अस्सी का एक मार्केट का अच्छा सपोर्ट है bank nifty का। जो अगर सपोर्ट लाइक ब्रेक नहीं होता तो हमें यहाँ से वापस से अपवर्ड मोमेंटम दिख सकता है, वो भी एक ही बार में नहीं दिखेगा, उसमें भी कुछ फेजेस होते हैं। मार्केट एक बार में ऊपर नहीं जाएगा, मार्केट यहाँ जाएगा, थोड़ा सा यहाँ घूमेगा, ऊपर जाएगा, या फिर यहाँ जाने के बाद थोड़ा सा नीचे आएगा, फिर यहाँ सपोर्ट लेगा। तो इसके अलग-अलग फेजेस होते हैं, वो जैसे जैसे डेज बीतेंगे, चार्ट्स देखेंगे हम क्या हो रहा है मार्केट में, तो वो उसी हिसाब से देख के ही बताया जा सकता है। यहाँ पे कोई भी एकदम से प्रेडिक्ट नहीं कर सकता कि मार्केट यहाँ से अब वापस से छियालीस पाँच सौ का अपना जो आसपास का हाई है छियालीस तीन सौ का वो ब्रेक कर देगा या यहाँ से नीचे चला जाएगा। वो जैसे जैसे टाइम बीतता है मार्केट में क्या क्या मोमेंटम है वो देखने के बाद ही पता चलता है। अब यहाँ पे फिलहाल एक अच्छा सपोर्ट है, यहाँ पे चवालीस हजार चार सौ अस्सी का एक अच्छा सपोर्ट मार्केट को है। तो यहाँ से मेरे ख्याल से यहाँ पे सपोर्ट मार्केट ने bank nifty ने लेना चाहिए और यहाँ से थोड़ा सा मार्केट वापस से पुल बैक कर सकता है। और इसका एक ऊपर का यही पैंतालीस हजार रुपए का आप मान के चलो, अगर मार्केट पुल बैक भी देता है तो एक पैंतालीस हजार का रेजिडेंस रहेगा जब तक ये इसको क्रॉस नहीं करता। और क्रॉस करने के बाद भी इस पे क्रॉस करने के बाद इसको टिके रहना ज़रूरी है। अगर मार्केट पैंतालीस हज़ार को bank nifty क्रॉस करता है तो वहाँ पे कुछ टाइम कुछ समय बिताना ज़रूरी है। विदाउट लाइक समय बिताए वहाँ पे कुछ नहीं हो सकता। और अगर आप चाह, चाहते हैं ट्रेड लेना भी, अगर इनके साथ ट्रेड लेते हैं, आपको दिखता है कि ये क्रॉस कर लिया मार्केट ने पैंतालीस हज़ार, और यहाँ से क्रॉस करने के बाद मार्केट मान सपोज मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ से मार्केट यहाँ गया और ये जो पैंतालीस हज़ार का इसका एक रेजिडेंस है, ये क्रॉस करने के बाद वापस से मार्केट अगर यहाँ सपोर्ट लेता है तो आपको यहाँ एकदम से ट्रेड में जंप नहीं करना। अगर ये सपोर्ट लेने के बाद वापस से ऊपर जाता है और इस वाले अपने हायर हाई को ब्रेक करता है तो उसके बाद आपको यहाँ ट्रेड में जंप करना है और यहाँ का स्टॉप लॉस रखना है और इसके बाद यहाँ पे आप अच्छे खासे मूव जो है कैप्चर कर सकते हो। तो ये एक ऑप्शन होता है, ये एक तरीका होता है जिसमें आप मतलब लाइक कुछ पैसा ठीक ठाक बना सकते हैं, क्योंकि जल्दबाजी में तो देखो हर सेकंड में आपको मार्केट में ट्रेड मिलेगा, हर मिनट में मार्केट में आपको ट्रेड मिलेगा, क्योंकि मार्केट तो पूरा दिन चलती रहेगी। लेकिन हमें तो बस ये देखना है कि हमें एक से दो अगर ट्रेड लेने हैं तो हमें उसके लिए वेट करना है, पेशेंस रखना है, और जब हमारा ट्रेड हमारे रेडार में आएगा तभी हमें ट्रेड लेना है। नहीं तो सारा दिन अगर आप ट्रेड लेते रहोगे, जंप करते रहोगे, ओवर ट्रेड करोगे तो जो बना हुआ प्रॉफिट होगा वो भी आपका चला जाएगा। तो हमें ये गलती कभी नहीं करनी है, हमें हमेशा यही देखना है, वेट करना है, वेट एंड वॉच। उसके बाद जहां अगर हमारे रेडार में आता है तब हमें ट्रेड लेना है। अगर मार्केट सपोज यहाँ से नीचे जाता है, जिसके चांसेस कम है, अगर मार्केट यहाँ से नीचे जाता है और यहाँ काफ़ी टाइम बिताने के बाद एक कुछ टाइम बिताता है, तो क्योंकि कंसोलिडेशन भी ज़रूरी है, एकदम से मार्केट नीचे भी नहीं चला जाएगा, कंसोलिडेशन हमेशा करेगा। तो कंसोलिडेशन अगर यहाँ पे करता है काफ़ी टाइम तो यह चांसेस है कि ये नीचे डाउन साइड जा सकता है। अदरवाइज अभी इसका अच्छा खासा यहाँ पे सपोर्ट है, तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ से ये मार्केट नीचे जाएगा अभी फिलहाल कुछ दिन। तो यहाँ पे इसके इन, इसकी एक रेंज बनेगी, जहाँ तक मैं मेरा एक्सपीरियंस कहता है यहाँ इसकी एक रेंज बनेगी। ये दोनों की रेंज के बीच ही मार्केट अभी ट्रैवल करेगा, कहीं चाहे कहीं भी ट्रैवल करे, और ये चाहे अपसाइड ब्रेक करेगा, उसके बाद वापस से ये हाई हाई बना के ब्रेक करेगा, तब जाके इसमें मार्केट में यानी कि bank nifty में ट्रेड लेने का फ़ायदा है। और दूसरी चीज़ अगर हम देखेंगे यहाँ पे डेली बेसिस का चार्ट, डेली का चार्ट है ये, अगर हम इसको डेली से 50 मिनट की कैंडल देखते हैं तो यहाँ पे भी देखेंगे तो दो बार, दो बार कहीं ना कहीं सपोर्ट लिया था, यहाँ पे, यहाँ पे सपोर्ट लिया, उसके बाद वापस से सपोर्ट लिया इसी जगह पे सेम, सेम रीजन में, यानी कि वही चवालीस आप छः सौ बोल सकते हैं, चवालीस छः सौ के आसपास दो बार इसने सपोर्ट लिया। चवालीस छः सौ से ये हाई भी गया था, कितना हाई गया था एक मिनट वो रेंज भी हम चेक कर लेते हैं। ये चवालीस छः सौ से चवालीस नौ सौ यानी कि वही पैंतालीस हज़ार के आसपास का हाई गया था, यहाँ से इसने हाई बनाया और उसके बाद से वापस से ये वापस से डे एंड में कहीं ना कहीं वापस यहीं गिरावट आ गई, क्योंकि वही है कि फ्राइडे वाला दिन भी रहता है, शुक्रवार को जो है लोग कैरी करना पोजीशन पसंद नहीं करते क्योंकि दो दिन की छुट्टी आ जाती है। तो जिसने ऑप्शंस वगैरह लिए होते हैं वो वैसे ही पसंद नहीं करते क्योंकि ऑप्शन में डीके ही इतना आ जाता है, क्योंकि ऑप्शन बाइंग अगर किसी ने की हुई है उसको ऑलरेडी इतना डीके मिलेगा कि वो होल्ड करना पसंद नहीं करेगा फ्राइडे वाले दिन। तो मैक्सिमम लोग फ्राइडे वाले दिन अपनी पोजीशन को कवर कर लेते हैं। अगर किसी ने बाइंग भी कर रखी होगी, यहाँ से बाइंग किसी ने मॉर्निंग में की होगी, उसको ये मूव मिल गया तो वो फ्राइडे वाले दिन होल्ड करना पसंद नहीं करेगा। तो यहाँ से इसलिए जाते जाते एक गिरावट देखने को मिली है मार्केट में। और ये एक जो है, एक रेंज है, बेसिकली देखेंगे तो ये क्रॉस करेगा मार्केट तो वहाँ से अच्छा मूव मिल सकता है। पैंतालीस हज़ार रुपये का अगर क्रॉस करता है तो वहाँ पे वेट एंड वॉच करने वाला चीज़ ये है कि पैंतालीस क्रॉस करने के बाद वो कितने टाइम तक कंसोलिडेट करता है। ये नहीं कि मार्केट ने क्रॉस किया और उसी कैंडल में रिट्रेस हो गई, चाहे पंद्रह मिनट की कैंडल है या एक घंटे की कैंडल है। अगर मार्केट वो क्रॉस करने के बाद भी यहाँ से मार्केट ने सपोज़ यहाँ गई यहाँ गई, यहाँ क्रॉस किया और वापस से वही कैंडल रिट्रेस हो जाती है तो इसलिए हमें ऐसे ट्रेड में एकदम से जंप नहीं करना। अगर हमें ट्रेड चाहे अपसाइड लेना है या डाउन साइड का लेना है तो वेट एंड वॉच करना है। एक कंफर्मेशन जिसे कहते हैं वो हायर हाई हायर के लो में, हायर हाई हायर लो में आपको मिलेगी। वो चीज़ हमारे, हमें देखना बहुत ज़रूरी होता है। तो वो चीज़ आप देखेंगे तो आपको अच्छा खासा ट्रेड मिल सकता है। और ट्रेड ये नहीं कि आपको दो से तीन दिन चार ट्रेड लेने ही लेने हैं। अगर आप अच्छा पैसा बनाना चाहते हैं या कंसिस्टेंट मनी बनाना चाहते हैं, क्योंकि देखो यार जैकपॉट ट्रेड नाम की कोई चीज़ होती नहीं है। अगर आप किसी भी जैकपॉट ट्रेड के पीछे भागेंगे तो उसका कुछ होगा नहीं। आपको जैकपॉट ट्रेड के पीछे नहीं भागना है, आपको बस एक ही चीज़ एश्योर करनी है कि आपकी कंसिस्टेंसी हो। आप जो ट्रेड लें उसमें आप कुछ ना कुछ बना के जाएँ, लंबा मोटा लॉस ना करें। प्रॉफिट आप एकदम से जल्दी से काट देंगे और लॉस में आप बने रहेंगे तो वो भी चीज़ भी सही नहीं है। तो अपना वही है कि अभी मंडे का कल का देखते हैं मार्केट, मंडे वाले दिन का मार्केट कैसा रहता है और उसके हिसाब से हम दोबारा से जो निफ्टी का बैंक का prediction है, जो भी मतलब हमारा रहेगा वो करेंगे, हम चेक करेंगे, पहले तो एनालाइज करेंगे चार्ट्स वगैरह में, उसके हिसाब से हम आपको बताएंगे। ये एक बेसिक ही था जो मैंने आपको बताया, इसके अलावा और भी काफ़ी चीज़ें होती हैं जो एडवांस लेवल की होती हैं, वो अभी मैंने आपको कुछ उसमें बताई नहीं है, क्योंकि मैं भी चाहता हूँ कि जो मैंने जैसे जैसे स्टार्टिंग की थी, जो जो मैंने सीखा था उस हिसाब से आपको सिखाऊं। तो बाकी अगर इसमें आपको कुछ समझ आया हो, वीडियो से कुछ हेल्प मिली हो, तो आप इस वीडियो को लाइक करना और कमेंट करके बताना कि अगला जो अगर आपको कुछ सीखना चाहते हैं किसी भी टॉपिक पे तो वो कमेंट कर देना, ताकि मैं उसको टॉपिक पे एक वीडियो बना सकूं। बाकी prediction का ये जो डेली एनालाइज रहेगा निफ्टी बैंक का या निफ्टी का या फिन निफ्टी का, जो भी एक्सपायरी रहती है, अब तो डेली एक्सपायरी होती है, Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday, पांचों दिन एक्सपायरी होती है। तो आप डेली बेसिस पे जो भी रहेगा मैं शेयर करूंगा आपके साथ, उसका एनालाइज करके आपको शेयर करूंगा एनालिसिस उसका। और बाकी आपको कोई किसी भी टॉपिक पे कुछ भी वीडियो चाहिए हो कि किसी चीज़ पे आरएसआई का या कुछ भी टॉपिक चाहिए हो तो वो मैं कोशिश करूंगा, आप कमेंट करेंगे, कमेंट करके बताएंगे तो मैं उस पर कोई ना कोई वीडियो बनाना, बनाने की कोशिश करूंगा, आपको सपोर्ट करने की कोशिश करूंगा। और दूसरी चीज़ अभी यहाँ पे आ, मेरा ये भी पॉइंट रहेगा कि मैं P&L जो लाइक कुछ कमेंट्स भी आते हैं, अगर मैं जैसे फ्राइडे वाले दिन मेरे को फिफ्टी थाउजेंड का प्रॉफिट हुआ था वो भी मैंने डाला था, तो कुछ कमेंट आते हैं कि सर ये फेक है या जो भी है भैया फेक है ये, भाई ये गलत है, मतलब प्रॉफिट आपने एडिट किया है, कुछ भी लोग कहते हैं। तो इसके लिए मैं होप सो इसी हफ्ते एक वीडियो बनाऊंगा अपने जो इस ईयर का P&L है या लास्ट ईयर का P&L है, और मैं आपको लाइव वो ज़ीरोधा के कंसोल पे दिखाऊंगा, वो पूरा रिकॉर्ड करके आपको दिखाऊंगा मैं कि मेरे को कितना प्रॉफिट हुआ, कैसे हुआ, पहले लॉस में था मैं और फिर प्रॉफिट में आया और इस साल मैं अच्छे प्रॉफिट में हूँ, तो वो चीज़ मैं आपको सारा दिखाऊंगा। तो बाकी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much.